11 फरवरी की इस सभा में देश विदेश के समाचार लेकर वरुण तोमर के साथ मैं हूँ चिन्मय दीक्षित। टोक्यो महानगर सरकार ने शुक्रवार को कोरोना वायरस के 18,660 नए मामलों की पुष्टि की। पिछले सप्ताह की तुलना में ये दैनिक संख्या 1,100 कम है और साप्ताहिक गिरावट का ये लगातार तीसरा दिन है। अधिकारियों ने बताया कि बृहस्पतिवार से तीन घटकर अब इकसठ रोगी गंभीर हालत में हैं। कोरोना वायरस रोगियों के लिए आवंटित बिस्तरों पर भर्ती दर एक प्रतिशत अंक बढ़कर अब अट्ठावन दशमलव छह प्रतिशत हो गई है। नौ लोगों की मृत्यु की पुष्टि भी की गई है। ओसाका में 15,302 नए मामले और 27 लोगों की मृत्यु की पुष्टि हुई है। यूक्रेन सीमा पर रूसी सेना की तैनाती से उत्पन्न तनाव को कम करने की दिशा में मिलकर काम करने के लिए जापान के विदेश मंत्री हायाशी योशिमासा और उनके अमरीकी समकक्ष एंटनी ब्लिंकन ने सहमति व्यक्त की है। हायाशी और ब्लिंकन ने शुक्रवार को ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में लगभग एक घंटे के लिए मुलाकात की। वार्ता के आरंभ में हायाशी ने कहा कि जापान और अमेरिका ने सार्थक वार्ताओं से द्विपक्षीय संबंध प्रगाढ़ किए हैं, जिससे दोनों देशों के बीच परस्पर सहयोग बढ़ा है। उन्होंने आपसी सहयोग को और घनिष्ठ करने की आशा व्यक्त की। दोनों मंत्रियों ने यूक्रेन की स्थिति पर चर्चा करते हुए कहा कि वे यूक्रेन सीमा पर बढ़ती रूसी सेना की तैनाती पर गहरी चिंता के साथ पैनी नज़र रखे हुए हैं। उन्होंने सोवियत संघ का हिस्सा रहे देश की संप्रभुता और अखंडता को बरकरार रखने के लिए सतत समर्थन की पुनर्पुष्टि की। ब्लिंकन ने तरलीकृत प्राकृतिक गैस के आयात का कुछ हिस्सा यूरोप से साझा करने के जापान के निर्णय के प्रति आभार प्रकट किया। पूर्वी यूक्रेन में संघर्ष पर रूस, यूक्रेन, जर्मनी और फ्रांस के राजनयिकों के बीच बृहस्पतिवार की वार्ता विफल रही। यूक्रेन में जारी तनाव के बीच अधिकारियों ने बर्लिन में बैठक की। जर्मनी और फ्रांस रूस तथा यूक्रेन के बीच वार्ताओं की मध्यस्थता कर रहे हैं। पूर्वी यूक्रेन में रूसी समर्थन प्राप्त सशस्त्र गुटों और यूक्रेन सेना के बीच छुटपुट संघर्ष होते रहे हैं। आशंका व्यक्त की जा रही है कि रूस इस स्थिति को आधार बनाकर यूक्रेन पर हमला कर सकता है। रूस के प्रतिनिधि दिमित्री कोजाक ने कहा कि वार्ता बिना किसी ठोस परिणाम के संपन्न हुई। उन्होंने कहा कि चारों पक्ष 2014 और 2015 के युद्ध विराम समझौतों को लागू करने के लिए विचार विमर्श जारी रखने पर सहमत हुए। रूस और बेलारूस की सेनाओं ने बृहस्पतिवार को संयुक्त युद्धाभ्यास आरंभ किए। अमेरिका और कुछ अन्य देशों को भय है कि रूस इनकी आड़ में सेना को तैनात कर यूक्रेन पर हमला कर सकता है।
जापान के स्नोबोर्डर हिरानो आयुमो ने पेइचिंग शीतकालीन ओलंपिक खेलों में शुक्रवार को पुरुषों की हाफ़ पाइप प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता। दो बार के रजत पदक विजेता ने अंततः स्वर्ण पदक हासिल किया। हिरानो के तीनों प्रयास ट्रिपल कॉर्क 1440 की छलांग वाले रहे। इसमें खिलाड़ी तीन बार गुलाटी मारते हुए चार बार तिरछा घूमता है। पिछले साल दिसंबर में किसी प्रतियोगिता में इस तरह की कलाबाजी करने वाले हिरानो पहले खिलाड़ी थे। तीसरे प्रयास में छियानवे अंक प्राप्त कर हिरानो ने ऑस्ट्रेलिया के स्कॉटी जेम्स को मात दी। हिरानो ने टोक्यो ओलंपिक में स्केट बोर्डिंग प्रतियोगिता में भी हिस्सा लिया था। हालाँकि वो अंतिम चरण में पहुँचने में नाकाम रहे थे, लेकिन उन्होंने कहा कि इससे उन्हें बेहतर संतुलन बनाने में मदद मिली। इसके बाद उन्होंने स्नोबोर्डिंग खेल का चयन किया और पिछले छह महीनों से शीतकालीन खेलों की तैयारी कर रहे थे। पेइचिंग शीतकालीन ओलंपिक खेलों में शुक्रवार को जापान ने महिला वर्ग के कर्लिंग मुकाबले में कनाडा को परास्त किया। प्योंगचांग ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक विजेता रहे जापान ने प्रारंभिक चरण में कनाडा को 8-5 से शिकस्त दी। जापान बृहस्पतिवार को प्रतियोगिता का पहला मैच पूर्व विजेता स्वीडन से हार गया था।
ये समाचार एनएचके वर्ल्ड जापान की हिंदी सेवा से प्रसारित किए जा रहे हैं। जापान मंत्रिमंडल के मंत्रियों और सरकारी अधिकारियों ने भूकंप के कारण एक परमाणु बिजली घर में दुर्घटना का अनुकरण करते एक अभ्यास में भाग लिया है। प्रधानमंत्री किशिदा फुमियो और अन्य संबंधित मंत्री शुक्रवार को अभ्यास के लिए प्रधानमंत्री कार्यालय में एकत्रित हुए। ये वार्षिक अभ्यास वर्ष 1999 में टोक्यो के उत्तर में तोकाई गाँव में एक परमाणु दुर्घटना के बाद से आरंभ हुआ है। पिछले वर्ष कोरोना वायरस आपातकाल के कारण यह अभ्यास रद्द कर दिया गया था। इस वर्ष का अभ्यास इस परिस्थिति पर आधारित था कि ओनागावा परमाणु बिजली घर में रिएक्टर नंबर दो ने अपना प्रशीतन कार्य बंद कर दिया है। वर्तमान में तोहोकू इलेक्ट्रिक पावर कंपनी पूर्वोत्तर जापान के मियागी प्रीफेक्चर में रिएक्टर को फिर से आरंभ करने के प्रयास कर रही है। किशिदा ने आपातकाल की घोषणा कर संयंत्र के पास रहने वाले लोगों से आग्रह किया कि वे वायरस रोधी उपाय अपनाते हुए शांति से स्थान खाली कर दें या घरों के अंदर शरण लें। इसके बाद मंत्रियों ने बिजली घर के आसपास की नगरपालिकाओं के अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस की।
भारत में नए मामलों की संख्या में गिरावट को देखते हुए सरकार की कोरोना वायरस प्रवेश प्रतिबंधों में ढील देने की योजना है। सोमवार से अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों को भारत आने के बाद सात दिनों तक संगरोध में रहने या आठवें दिन पीसीआर जांच कराने की आवश्यकता नहीं होगी। दिसंबर में संक्रमण मामलों की संख्या बढ़ने के बाद 11 जनवरी से कड़े प्रवेश नियम लागू हो गए थे, लेकिन संक्रमण मामलों की संख्या पिछले महीने के अंत में कम होनी शुरू हो गई थी। भारत सरकार का ये भी आकलन है कि चिकित्सा सेवाओं पर अतिरिक्त बोझ नहीं है। सभी यात्रियों को अब भी संक्रमण न होने की पुष्टि करती पीसीआर जांच रिपोर्ट जमा करने की आवश्यकता होगी। इस जांच का प्रस्थान से बहत्तर घंटे के भीतर किया जाना अनिवार्य होगा। सरकार का कहना है कि वो आने वाले यात्रियों की आकस्मिक पीसीआर जांच भी जारी रखेगी। म्यांमार की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के एक पूर्व खिलाड़ी के पिता ने मंगलवार को एक स्थानीय समाचार पत्र में विज्ञापन देकर कहा कि उन्होंने देश की सेना का विरोध करने के कारण अपने पुत्र को त्याग दिया है। फुटबॉल खिलाड़ी पीए श्यान आंग पिछले मई में विश्व कप क्वालिफायर के लिए म्यांमार की टीम के साथ जापान आए थे। जापान के विरुद्ध मैच से ठीक पहले उन्होंने सेना द्वारा फरवरी में किए गए तख्तापलट के विरोध में तीन अंगुलियों की सलामी दी थी। बाद में उत्पीड़न के डर से म्यांमार लौटने से इनकार करने के बाद उन्हें जापान में शरणार्थी का दर्जा दिया गया था। म्यांमार की सेना का अब भी विरोध कर रहे युवाओं के परिवारों को सेना ने हिरासत में लिया है या उनकी परिसंपत्तियों को जब्त कर लिया है। कई परिवारों ने उत्पीड़न से बचने के लिए सार्वजनिक रूप से ये घोषणा की है कि उन्होंने सेना का विरोध करने वाले अपने बच्चों के साथ संबंध विच्छेद कर लिए हैं। शोधकर्ताओं के एक दल का कहना है कि मधुमेह से ग्रस्त चूहों में रक्त में शर्करा की मात्रा नियंत्रित करने वाली कृत्रिम अग्न्याशयी कोशिकाएं प्रत्यारोपित कर मधुमेह के लक्षणों को कम करने में उसे सफलता मिली है। अग्न्याशयी कोशिकाएं मधुसूदनी यानी इंसुलिन हार्मोन का निर्माण करती हैं जो रक्त में शर्करा के स्तर को नियंत्रित करता है। लेकिन इन कोशिकाओं की पुनरुत्पादन क्षमता सीमित होती है, इसलिए एक बार ये कोशिकाएं काम करना बंद कर दें तो शरीर इंसुलिन का निर्माण नहीं कर पाता है। टोक्यो विश्वविद्यालय के चिकित्सा विज्ञान संस्थान के प्राध्यापक यामादा यासुहिरो का शोध समूह चूहों से ली गई अग्न्याशयी कोशिकाओं में मिकेल वंशाणु को उत्प्रेरित कर उन्हें प्रजनित करने में सफल हुआ है। समूह ने पाया कि प्रजनित कोशिकाओं को मधुमेह से पीड़ित चूहों में प्रत्यारोपित करने के बाद उनका रक्त शर्करा स्तर लगभग सामान्य हो गया। उनका कहना है कि उन्होंने इस बात की भी पुष्टि की है कि मिकेल वंशाणु के उत्प्रेरण से मानव वयस्क अग्न्याशयी कोशिकाओं में भी प्रजनन होता है। समूह का कहना है कि ये खोज मधुमेह के नए उपचार का विकास कर सकती है, जैसे कि मधुमेह के गंभीर रोगियों में बहुप्रज अग्न्याशयी कोशिकाओं को प्रत्यारोपित करना।
और अब आज के प्रमुख समाचार एक बार फिर। टोक्यो महानगर सरकार ने शुक्रवार को कोरोना वायरस के 18,660 नए मामलों की पुष्टि की। पिछले सप्ताह की तुलना में ये दैनिक संख्या 1100 कम है और साप्ताहिक गिरावट का ये लगातार तीसरा दिन है। अधिकारियों ने बताया कि बृहस्पतिवार से तीन घटकर अब इकसठ रोगी गंभीर हालत में हैं। कोरोना वायरस रोगियों के लिए आवंटित बिस्तरों पर भर्ती दर एक प्रतिशत अंक बढ़कर अब अट्ठावन दशमलव छह प्रतिशत हो गई है। नौ लोगों की मृत्यु की पुष्टि भी की गई है। ओसाका में 15,302 नए मामले और 27 लोगों की मृत्यु की पुष्टि हुई है। पूर्वी यूक्रेन में संघर्ष पर रूस, यूक्रेन, जर्मनी और फ्रांस के राजनयिकों के बीच बृहस्पतिवार की वार्ता विफल रही। यूक्रेन में जारी तनाव के बीच अधिकारियों ने बर्लिन में बैठक की। जर्मनी और फ्रांस रूस तथा यूक्रेन के बीच वार्ताओं की मध्यस्थता कर रहे हैं। पूर्वी यूक्रेन में रूसी समर्थन प्राप्त सशस्त्र गुटों और यूक्रेन सेना के बीच छुटपुट संघर्ष होते रहे हैं। आशंका व्यक्त की जा रही है कि रूस इस स्थिति को आधार बनाकर यूक्रेन पर हमला कर सकता है। रूस के प्रतिनिधि दिमित्री कोजाक ने कहा कि वार्ता बिना किसी ठोस परिणाम के संपन्न हुई। उन्होंने कहा कि चारों पक्ष 2014 और 2015 के युद्ध विराम समझौतों को लागू करने के लिए विचार विमर्श जारी रखने पर सहमत हुए। रूस और बेलारूस की सेनाओं ने बृहस्पतिवार को संयुक्त युद्धाभ्यास आरंभ किए। अमेरिका और कुछ अन्य देशों को भय है कि रूस इनकी आड़ में सेना को तैनात कर यूक्रेन पर हमला कर सकता है। जापान के स्नोबोर्डर हिरानो आयुमो ने पेइचिंग शीतकालीन ओलंपिक खेलों में शुक्रवार को पुरुषों की हाफ पाइप प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता। दो बार के रजत पदक विजेता ने अंततः स्वर्ण पदक हासिल किया। हिरानो के तीनों प्रयास ट्रिपल कॉर्क 1440 की छलांग वाले रहे। इसमें खिलाड़ी तीन बार गुलाटी मारते हुए चार बार तिरछा घूमता है।
भारत में नए मामलों की संख्या में गिरावट को देखते हुए सरकार की कोरोना वायरस प्रवेश प्रतिबंधों में ढील देने की योजना है। सोमवार से अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों को भारत आने के बाद सात दिनों तक संगरोध में रहने या आठवें दिन पीसीआर जांच कराने की आवश्यकता नहीं होगी। दिसंबर में संक्रमण मामलों की संख्या बढ़ने के बाद 11 जनवरी से कड़े प्रवेश नियम लागू हो गए थे, लेकिन संक्रमण मामलों की संख्या पिछले महीने के अंत में कम होनी शुरू हो गई थी। भारत सरकार का ये भी आकलन है कि चिकित्सा सेवाओं पर अतिरिक्त बोझ नहीं है। सभी यात्रियों को अब भी संक्रमण न होने की पुष्टि करती पीसीआर जांच रिपोर्ट जमा करने की आवश्यकता होगी। इस जांच का प्रस्थान से बहत्तर घंटे के भीतर किया जाना अनिवार्य होगा। सरकार का कहना है कि वो आने वाले यात्रियों की आकस्मिक पीसीआर जांच भी जारी रखेगी।
शोधकर्ताओं के एक दल का कहना है कि मधुमेह से ग्रस्त चूहों में रक्त में शर्करा की मात्रा नियंत्रित करने वाली कृत्रिम अग्न्याशयी कोशिकाएं प्रत्यारोपित कर मधुमेह के लक्षणों को कम करने में उसे सफलता मिली है। अग्न्याशयी कोशिकाएं मधुसूदनी यानी इंसुलिन हार्मोन का निर्माण करती हैं जो रक्त में शर्करा के स्तर को नियंत्रित करता है। लेकिन इन कोशिकाओं की पुनरुत्पादन क्षमता सीमित होती है, इसलिए एक बार ये कोशिकाएं काम करना बंद कर दें तो शरीर इंसुलिन का निर्माण नहीं कर पाता है। टोक्यो विश्वविद्यालय के चिकित्सा विज्ञान संस्थान के प्राध्यापक यामादा यासुहिरो का शोध समूह चूहों से ली गई अग्न्याशयी कोशिकाओं में मिकेल वंशाणु को उत्प्रेरित कर उन्हें प्रजनित करने में सफल हुआ है। समूह ने पाया कि प्रजनित कोशिकाओं को मधुमेह से पीड़ित चूहों में प्रत्यारोपित करने के बाद उनका रक्त शर्करा स्तर लगभग सामान्य हो गया। उनका कहना है कि उन्होंने इस बात की भी पुष्टि की है कि मिकेल वंशाणु के उत्प्रेरण से मानव वयस्क अग्न्याशयी कोशिकाओं में भी प्रजनन होता है। समूह का कहना है कि ये खोज मधुमेह के नए उपचार का विकास कर सकती है, जैसे कि मधुमेह के गंभीर रोगियों में बहुप्रज अग्न्याशयी कोशिकाओं को प्रत्यारोपित करना। इसी के साथ एनएचके वर्ल्ड जापान की हिंदी सेवा से समाचारों का ये अंक समाप्त होता है।